Hello students, we are going to start chapter first exercise question answers and internal question answers of the chapter. Chapter name is Chemical Reactions and Equations. Class 10th. देखिए सबसे पहले फर्स्ट Question, फर्स्ट Question में आपको क्या बताया गया है, आपको कुछ स्टेटमेंट गिवन है और इस स्टेटमेंट से आपको बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। <clears throat> स्टेटमेंट क्या है, लेड ऑक्साइड है, उसके साथ रिएक्शन की है कार्बन ने और उससे प्रोडक्ट क्या बना रहे पास, लेड और साथ में क्या है आपका कार्बन डाइऑक्साइड। तो इसमें आपको रिएक्शन में बताना है कि कौन सा आपका इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। तो सबसे पहले आप चेक कीजिए है क्या रिएक्शन में हमारे पास क्या है, लेड ऑक्साइड, और लेड ऑक्साइड से क्या बना है हमारे पास, लेड बना है। तो यहाँ से ऑक्सीजन थी वो हट गई है, तो ऑक्सीजन का हटना उसको हम क्या बोलते हैं, रिडक्शन। क्या हुई है यहाँ पे, रिडक्शन, लेड ऑक्साइड रिड्यूस हो गया है लेड के अंदर। उसके बाद नेक्स्ट चेक कीजिए कार्बन, कार्बन के साथ क्या ऐड हो गई है, ऑक्सीजन ऐड हो गई है। यहाँ पे हमारा क्या हुआ है, ऑक्सीडेशन। तो रिडक्शन किसका हुआ, लेड ऑक्साइड का, और ऑक्सीडेशन किसका हुआ है, कार्बन का। अब इसमें से चेक कीजिए कौन सी स्टेटमेंट रॉन्ग है। लेड इज गेटिंग रिड्यूस, अभी हमने देखा किसका, अ, रिडक्शन हुआ था, लेड ऑक्साइड का हुआ था ना रिडक्शन लेड के अंदर, लेकिन यहाँ पे उन्होंने क्या बोला, लेड इज गेटिंग रिड्यूस, तो ये हमारी स्टेटमेंट क्या है, रॉन्ग है। सेकंड स्टेटमेंट चेक कीजिए, carbon dioxide is getting oxidise, और अभी हमने यहाँ पे बात की थी कार्बन डाइऑक्साइड नहीं, carbon getting oxidise to carbon dioxide, तो ये स्टेटमेंट भी क्या है हमारी, रॉन्ग है। नेक्स्ट चेक कीजिए, carbon is getting oxidise, yes carbon oxidise होके किस के अंदर कन्वर्ट हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड के अंदर, तो ये स्टेटमेंट क्या है हमारी, राइट है। नेक्स्ट स्टेटमेंट चेक कीजिए, lead oxide is getting reduce, देखिए लेड ऑक्साइड था और लेड ऑक्साइड से क्या बना आपके पास, लेड बना है, तो यहाँ पे क्या हुई है, रिडक्शन हुई है, यस ये स्टेटमेंट भी क्या है, करेक्ट है। लेकिन आपको यहाँ पे इनकरेक्ट स्टेटमेंट बतानी है, तो इनकरेक्ट चेक कीजिए कौन सी आपकी, ए और बी, ये ऑप्शन कहाँ पे है आपका, फर्स्ट ऑप्शन, फर्स्ट के अंदर है ना आपका ए एंड बी, तो आंसर क्या होगा इसमें आपका, first part. Now question number second, question number second में क्या गिवन है आपको, आपको, अ, फेरिक ऑक्साइड गिवन है और एल्यूमिनियम, इसने रिएक्शन करके क्या बनाया है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड और साथ में आयरन। तो यहाँ से आपको बताना है which type of reaction, reaction को बताना है, कॉम्बिनेशन है, डिकम्पोजिशन है, डिस्प्लेसमेंट है, डबल डिस्प्लेसमेंट है। और आपको पता है यहाँ पे हमारे पास क्या एक मेटल है और दूसरा क्या है, मेटल का ऑक्साइड है, तो मेटल और एक मेटल ऑक्साइड है, मतलब एक तो हमारे पास सिंपल मेटल और एक मेटल का हमारे पास कोई सोल्यूशन है। तो इस तरह की रिएक्शन के अंदर क्या होता है, जो हाईली रिएक्टिव मेटल है वो क्या करती है, जो लो रिएक्टिव मेटल है उसको डिस्प्लेस कर देगी। तो यहाँ से बनेगा क्या हमारा, एल्यूमिनियम से एल्यूमिनियम ऑक्साइड, और डिस्प्लेस कौन हो गया है हमारा, आयरन डिस्प्लेस हो गया है। तो इस तरह की रिएक्शन में जो आयन की पोजीशन चेंज होती है तो उसको हम क्या बोलते हैं, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। तो यहाँ पे चेक कीजिए कहाँ है आपका डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का ऑप्शन डी, तो आंसर क्या है आपका इसका डी है। और ये आप Question तभी कर पाएंगे जब आपको वो सीरीज लर्न होगी रिएक्टिविटी सीरीज की, कैटरीना ने कार मांगी, अल्टो जैन फरारी, फिर भी क्यों मिली सिल्वर ओडी, ये तो आपको बिल्कुल टिप्स पे हो जानी चाहिए, इसी से आप इन Question को सोल्व कर पाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट देखिए Question नंबर थर्ड, Question number third भी आपका क्या है, शॉर्ट Question ही है, एमसीक्यू टाइप आपका ये भी। What will happen when dilute hydrochloric acid is added to iron filling. इन्होंने क्या बोला है, आपके पास क्या है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड है एच सी एल, उसकी रिएक्शन किससे करवाई है, आयरन फिलिंग से। आयरन फिलिंग क्या आपकी आयरन पाउडर फॉर्म के अंदर है, तो बनेगा क्या आपके पास, फेरिक क्लोराइड बनेगा F E C L two, साथ में कौन सी गैस रिलीज होगी, हाइड्रोजन गैस। तो इन्होंने जो ऑप्शन में पूछा है उसी के अकॉर्डिंग चेक कीजिए क्या है, hydrogen gas and iron chloride are produce. देखिए यहाँ पे हमारे पास हाइड्रोजन गैस बनी है और साथ में क्या बना है, आयरन क्लोराइड बना है, तो ये ऑप्शन हमारा क्या है, ठीक है। उसके बाद और चेक कर लीजिए, क्लोरीन गैस तो कहीं नहीं बनी हमारे यहाँ पे, आयरन हाइड्रोक्साइड भी नहीं बना है, नो रिएक्शन टेक्स प्लेस नहीं, रिएक्शन भी हुई है क्योंकि हमारा क्या है, आयरन ज़्यादा रिएक्टिव है किससे, हाइड्रोजन से। उसके बाद iron salt and water are produce, ये भी हमारे क्या है, रॉन्ग है। तो हमारा इसमें राइट आंसर क्या होगा, हमारा ए पार्ट। इसकी रिएक्शन देखिए ये दे रखी है, अभी हमने सोल्व की है, आंसर है ये थर्ड Question का। उसके बाद नेक्स्ट चेक कीजिए कि आपका what is a balance chemical equation, why should chemical equations be balance. Balance chemical equation क्या है और Chemical Equations को हम बैलेंस क्यों करते हैं। देखो बैलेंस का मतलब क्या है, जितनी हमारे पास जो नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं, एटम्स हैं, लेफ्ट साइड के अंदर जितने भी एलिमेंट हैं और जितने हमारे राइट साइड के अंदर एलिमेंट्स हैं, उनके जो एटम्स के नंबर हैं वो दोनों साइड पे क्या होने चाहिए, हमारे इक्वल होने चाहिए। और उसी को इक्वल का मतलब क्या है, बैलेंस है दोनों साइड पे, तो उस रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं, बैलेंस Chemical Equation, जिसके अंदर क्या होगा, इक्वल नंबर ऑफ एटम्स होंगे किसके, एलिमेंट्स के, on both side of the chemical equation. ये Chemical Equation है, इसके बोथ साइड पे जो नंबर ऑफ एटम होंगे वो क्या होंगे, सेम होंगे। और इसको हम कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं कि ऐसा क्यों होता है, why should chemical equation be balance. आपने किया होगा नाइन्थ क्लास में, हमारा होता है law of conservation of mass, मतलब जितना मास हमने रिएक्टेंट का लिया है उतना ही मास हमारा किसका होगा, प्रोडक्ट का होगा, मास चेंज नहीं होगा। जो टोटल मास होगा हमारे, ए, रिएक्शन का वो क्या रहेगा, कंजर्व रहेगा। इसके अलावा आप और क्या बोल सकते हैं कि जो नंबर ऑफ एटम्स होते हैं लेफ्ट साइड पे और राइट साइड पे वो भी क्या होने चाहिए, हमारे सेम होने चाहिए। तो उसकी वजह से हम क्या करते हैं, Chemical Equation को बैलेंस करते हैं, नंबर सेम करने के लिए, मास दोनों साइड पे सेम रखने के लिए। उसके बाद नेक्स्ट है आपका Question number five. Question number five में चेक कीजिए क्या है, translate the following statement into chemical equations and then balance them. इसमें आपको क्या करना है, जो भी आपको स्टेटमेंट गिवन है, मतलब आपको फॉर्मूला नहीं गिवन है, आपको एक तो फॉर्मूला लिखना है और साथ में आपको क्या करना है, इन इक्वेशंस को बैलेंस भी करना है। एग्जाम में यहाँ से पक्का Question आता है बैलेंसिंग का, तो इसको आप प्रॉपर वे में करेंगे। और इसके लिए आपको क्या करना है, बार बार प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि ये किस मेथड से सोल्व होता है आपका, हिट एंड ट्रायल मेथड।
तो चेक कीजिए फर्स्ट क्या है हमारे पास, फर्स्ट है आपका हाइड्रोजन गैस। हाइड्रोजन गैस ने कंबाइन किया है किसके साथ, नाइट्रोजन के साथ, और बना क्या है हमारा यहाँ पे अमोनिया। अब देखो रिएक्टेंट क्या है हाइड्रोजन, और दूसरा क्या है हमारे पास नाइट्रोजन, और प्रोडक्ट क्या बना है हमारे पास अमोनिया। तो ये आपको एच टू फॉर्मूला पता होना चाहिए हाइड्रोजन गैस का, एन टू नाइट्रोजन गैस का, और अमोनिया का क्या फॉर्मूला होता है N H three, N H three. तो इसी से फॉर्मूलाज लिखने के बाद ही आप क्या कर पाएंगे, इसको बैलेंस कर पाएंगे। सेकंड चेक कीजिए, सेकंड क्या आपके पास हाइड्रोजन सल्फाइड गैस है। हाइड्रोजन सल्फाइड का फॉर्मूला क्या होता है एच टू एस। इसने किसके साथ रिएक्शन की है, एयर के साथ, और एयर में आपको पता है कौन सी गैस ज़्यादा रिएक्टिव होती है आपकी, ऑक्सीजन। बना क्या है वाटर और सल्फर डाइऑक्साइड। तो चेक कीजिए वाटर एंड सल्फर डाइऑक्साइड। तो इसको भी आपको क्या करना है, बैलेंस करना है। नेक्स्ट इक्वेशन देखिए, बेरियम क्लोराइड। बेरियम क्लोराइड क्या होता है B A C L two. इसकी रिएक्शन किससे हुई है, एल्यूमिनियम सल्फेट से। एल्यूमिनियम सल्फेट का फॉर्मूला क्या होता है A L two S O four whole thrice. Product क्या बना है हमारे पास, aluminium chloride A L C L three और साथ में barium sulphate B A S O four. इसमें भी सारे फॉर्मूलाज लिखने के बाद आपको क्या करना है, बैलेंसिंग करनी है। उसके बाद नेक्स्ट है आपका potassium metal react with water to give potassium hydroxide and hydrogen gas. अब देखिए पोटाशियम मेटल है आपकी ये, इसकी रिएक्शन किससे करवाई है, वाटर से करवाई है, और बना के आपके पास पोटाशियम हाइड्रोक्साइड और साथ में कौन सी गैस रिलीज हुई है, हाइड्रोजन गैस। तो सबसे पहले आपको फॉर्मूलाज आना चाहिए, तभी जाके आप इन रिएक्शंस को बैलेंस कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट देखिए question number six. Question number six में भी सेम ही है आपका। आपको क्या करना है, आपको इसमें रिएक्शन लिख के दी गई, मतलब आपको फॉर्मूलाज लिखे हुए हैं, आपको बस क्या करना है, बैलेंस करना है। और बैलेंस करने के लिए मैंने आपको बता रखा है कि जो लेफ्ट हैंड साइड पे जो नंबर ऑफ एटम्स हैं और जो राइट हैंड साइड पे जो नंबर ऑफ एटम्स हैं उनको किसी ना किसी तरीके से हमें क्या करना है, इक्वल करना है। जैसे इसमें मैंने आपको बताया था ना, पहले एलिमेंट लिखिए लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड पे, फिर उसके नंबर ऑफ एटम लिखिए, कौन कितने number of atom left hand side पे और राइट हैंड साइड पे है, फिर उसको हमें क्या करना है, सेम करना है, इक्वल करना है। चेक कर लीजिए कि हमारे जो नीचे इक्वेशन दे रखी हैं वो बैलेंस है या फिर नहीं है। यहाँ पे आप देखिए कैल्शियम एक है, यहाँ पे भी कैल्शियम एक है, ऑक्सीजन कितने हैं, दो यहाँ पे हैं और छः यहाँ पे हैं, तो यहाँ पे कितने हैं, छः और दो यहाँ पे है, एट। तो टोटल हमारे ऑक्सीजन भी बैलेंस है, कार्बन भी बैलेंस है। नाइट्रोजन चेक कीजिए, नाइट्रोजन यहाँ पे कितने नाइट्रोजन है, दो नाइट्रोजन है, और यहाँ पे भी हमारे नाइट्रोजन कितने हैं, दो हैं। हाइड्रोजन बचे आपके, हाइड्रोजन कितने हैं, दो हैं हाइड्रोजन, और यहाँ पे दो, टोटल कितने हाइड्रोजन है हमारे पास रिएक्टेंट्स के अंदर, फोर, और यहाँ पे कितने, टू एच टू, तो फोर यहाँ पे है। तो ये रिएक्शंस क्या कर दी हैं, यहाँ पे बैलेंस करके ही लिखी हुई है, तो आप इनको अपने आप से एक बार ट्राई करेंगे, उसके बाद फिर आप इनको नोट डाउन करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट है आपका question number seven. Question number seven के अंदर क्या है, आपको बैलेंस Chemical Equations लिखनी है। आपको क्या करना है, पहले लिखने से पहले आपको जो फॉर्मूलाज हैं वो लिखने पड़ेंगे। जैसे कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है, उसकी रिएक्शन किससे करवाई गई है? कार्बन डाइऑक्साइड से। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मूला आना चाहिए आपको, कार्बन डाइऑक्साइड का फॉर्मूला आना चाहिए। उसके बाद प्रोडक्ट क्या बना है? कैल्शियम कार्बोनेट और साथ में वाटर। तभी जाके आप इन केमिकल Reactions को बैलेंस कर पाएंगे। जैसे जिंक है, सिल्वर नाइट्रेट है, zinc nitrate plus silver. Next के आपके पास एल्यूमिनियम है, कॉपर क्लोराइड है, aluminium chloride plus copper. Barium chloride है, पोटाशियम सल्फेट है, barium sulphate plus potassium chloride. तो जो आपका लेफ्ट हैंड साइड है और जो यहाँ पे राइट हैंड साइड है उसको आपको क्या करना है, इक्वल करना है नंबर ऑफ एटम्स को, तो ही आपके Reactions क्या हो जाएंगी, बैलेंस हो जाएंगी। Now question next, question number eight. Question number eight में आपको क्या बोला गया है, एक तो आपको Chemical Equation को बैलेंस करना है, आपको फॉर्मूलाज लिखने हैं पहले, फिर बैलेंस करना है, फिर उसके बाद नेक्स्ट आपको बताना है कि जो ये रिएक्शन है ये किस टाइप की रिएक्शन है। रिएक्शन का जैसे कि कॉम्बिनेशन है, डिकम्पोजिशन है, ऑक्सीडेशन है, रिडक्शन है, which type of reaction, reaction के बारे में बताना आपको। तो सबसे पहले देखिए आपका फर्स्ट क्या है, पोटाशियम ब्रोमाइड और साथ में क्या है, बेरियम आयोडाइड। पोटाशियम ब्रोमाइड और बेरियम आयोडाइड। प्रोडक्ट क्या बना आपके पास, potassium iodide and barium bromide. तो ये किस तरह की रिएक्शन दिखाई गई है यहाँ पे, double displacement reaction. Double displacement क्यों? क्योंकि जो ब्रोमाइड आयन है और जो आयोडाइड आयन है, जो ब्रोमाइड आयन है और आयोडाइड आयन है, इन्होंने अपनी पोजीशन को क्या कर लिया है, डिस्प्लेस कर लिया है। आयोडाइड आयन है वो किसके साथ जुड़ गया, पोटाशियम के साथ, और जो ब्रोमाइड आयन है वो किसके साथ जुड़ गया है, बेरियम के साथ। तो किस तरह की डिस्प्लेसमेंट है ये, double displacement. Next B part check कीजिए, जिंक कार्बोनेट। अब देखो आपको एक ही रिएक्टेंट नजर आ रहा है ना यहाँ पे, और जब भी आपको एक रिएक्टेंट नजर आएगा, सिंगल रिएक्टेंट, मोस्टली वो रिएक्शन कैसे होती है आपकी, डीकम्पोजिशन, क्योंकि एक से क्या बन गए हमारे पास, प्रोडक्ट चेक कीजिए कितने बने हुए हैं, दो प्रोडक्ट बने हुए हैं। तो which type of reaction is this, decomposition. और पता भी होगा आपको जो डिकम्पोजिशन रिएक्शन है वो कैसी होती है आपकी, एंडोथर्मिक, क्योंकि इसको तोड़ने के लिए हमें क्या देना पड़ेगा, इसको हीट सप्लाई करनी पड़ेगी। नेक्स्ट Question चेक कीजिए, हाइड्रोजन प्लस क्लोरीन गैस, इससे बना क्या है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। देखो दो रिएक्टेंट्स जुड़े हैं हमारे पास और एक सिंगल प्रोडक्ट बना है एच सी एल। तो कैसी रिएक्शन है ये, कॉम्बिनेशन रिएक्शन। उसके बाद नेक्स्ट आपका, अ, मैग्नीशियम प्लस हाइड्रोक्लोरिक एसिड, और बना क्या प्रोडक्ट आपका, मैग्नीशियम क्लोराइड और हाइड्रोजन गैस। यहाँ पे चेक कीजिए जो मैग्नीशियम मेटल है वो हाइड्रोजन से क्या है, ज़्यादा रिएक्टिव है, तो उसने क्या कर दिया, हाइड्रोजन को डिस्प्लेस कर दिया, और किसके साथ उसने बॉन्डिंग बना ली है, क्लोरीन के साथ। तो प्रोडक्ट क्या बना आपके पास, मैग्नीशियम क्लोराइड, और सो-, साथ में कौन सी गैस आपकी रिलीज हुई है, हाइड्रोजन गैस। तो इस तरह से जो प्लेस चेंज हो जाएगा आयन का, तो वो क्या होगा आपका, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन।
Now next question number nine. Question number nine में आपसे क्वेश्चन किया गया है कि एक्सोथर्मिक रिएक्शंस और एंडोथर्मिक रिएक्शंस से आपका क्या समझते हैं, इनसे क्या मतलब है इससे आपका, और एग्जाम्पल के साथ आपको एक्सप्लेन करना है। देखो एक्सो का मतलब क्या है, आउटसाइड, थर्मिक का मतलब क्या है, हीट। तो ऐसी रिएक्शन जिसके अंदर हीट रिलीज होगी किसके साथ, आउटसाइड। आउटसाइड मतलब जब हमारा प्रोडक्ट बन जाएगा प्रोडक्ट के साथ, तो उन रिएक्शंस को हम क्या बोलते हैं, एक्सोथर्मिक रिएक्शन। और एंडोथर्मिक में क्या होता है, एंडो मतलब इनसाइड, मतलब आपको रिएक्टेंट को क्या सप्लाई करनी पड़ेगी, हीट सप्लाई करनी पड़ेगी, तब जाके आपका क्या बनेगा, प्रोडक्ट फॉर्मेशन होगी। तो एग्जाम्पल के साथ आपको एक्सप्लेन करना है। ये वही है जो मैं भी मैंने आपको बताया है, chemical reaction that release energy. Energy किसी भी फॉर्म में हो सकती है, क्योंकि आपको पता है हीट एनर्जी भी होती है, लाइट एनर्जी भी होती है, साउंड एनर्जी भी होती है। तो उन रिएक्शंस को हम क्या बोलते हैं, एक्सोथर्मिक रिएक्शन। देखिए जैसे कि हमारे पास सोडियम मेटल है, क्लोरीन है, गैस है, तो इसे हमारे पास बना क्या है, नमक की फॉर्मेशन हुई है, कॉमन सॉल्ट बोलते हैं इसको, टेबल सॉल्ट भी बोलते हैं, और साथ में क्या निकली है, एनर्जी भी रिलीज हुई है। तो कैसे रिएक्शन है ये, एक्सोथर्मिक, क्योंकि एनर्जी कहाँ पे रिलीज हुई है, प्रोडक्ट के साथ। नेक्स्ट इसमें चेक कीजिए और क्या है, जो ज़्यादातर आपके जो रिएक्शंस हैं, जो एंडोथर्मिक है, वो क्या करती है, एब्जॉर्ब करती है एनर्जी को, और उनको रिएक्शन को होने के लिए किसकी जरूरत पड़ेगी, एनर्जी की जरूरत पड़ेगी, तभी जाके आपकी रिएक्शन प्रोसीड करेगी। उन रिएक्शंस को हम क्या बोलते हैं, एंडोथर्मिक Reactions. एंडोथर्मिक में जैसे कि आपका सबसे कॉमनेस्ट एग्जांपल जो बार बार आप हर क्लासेस में पढ़ते हैं, फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस में आपने किया होगा कि अगर मान लिया जिस दिन सनलाइट नहीं है तो प्लांट उस दिन अपना खाना प्रिपेयर नहीं कर पाते हैं, क्योंकि उनको खाना प्रिपेयर करने के लिए किस चीज़ की ज़रूरत है, सनलाइट की ज़रूरत है। तो सनलाइट क्या है, ये आपका कार्बन डाइऑक्साइड और जो वाटर है ये तभी एक दूसरे से रिएक्शन करेगा जब इसको क्या मिलेगी, हीट एनर्जी मिलेगी। और हीट एनर्जी किसकी फॉर्म में आ रही है, यहाँ पे सनलाइट की फॉर्म में आ रही है। तो जो आपका फोटोसिंथेसिस प्रोसेस है, आप बोल सकते हो it is a type of endothermic reaction. कैसी रिएक्शन है ये, एंडोथर्मिक रिएक्शन। और प्रोडक्ट क्या बनता है, जैसे कि आपको पता है ऑक्सीजन गैस रिलीज होती है और साथ में ग्लूकोज जो कि एक कार्बोहाइड्रेट है उसकी फॉर्मेशन होगी। Now next question, why is the respiration considered as exothermic reaction? Respiration को हम एक्सोथर्मिक क्यों मानते हैं? देखो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए रेस्पिरेशन होता क्या है। <coughs> रेस्पिरेशन क्या है, जैसे कि आपने खाना खा लिया है, खाने का डाइजेशन हुआ, और जब खाने का डाइजेशन होता है तो आपके पास क्या बनता है, ग्लूकोज। जब कार्बोहाइड्रेट डाइजेस्ट हो जाएंगे, सिंप्लीफाइड हो जाएंगे, तो डाइजेशन के बाद क्या बनेगा आपका, ग्लूकोज की फॉर्मेशन होगी। और वो ग्लूकोज किसके साथ रिएक्शन करेगी, ऑक्सीजन के साथ, क्योंकि आपको पता है हम क्या करते हैं, लगातार ब्रीदिंग भी करते हैं, सांस भी लेते हैं हम। तो जो हमारे खाने का जो डाइजेशन हुआ है और जो हमने ऑक्सीजन अंदर एंटर करवाई है अपने लंग्स के थ्रू, वो क्या करती है, हमारे बॉडी के सेल्स के अंदर जाके वो आपस में क्या करते हैं, एक दूसरे से रिएक्शन करते हैं और बनता क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस, जो कि जिसको कि हम बाहर एक्सहेल कर देते हैं, सांस से छोड़ देते हैं, और साथ में वाटर की फॉर्मेशन होती है जो स्वेटिंग की फॉर्म में या किसी और फॉर्म में हमारी बॉडी से रिमूव हो जाएगा और साथ में क्या निकलती है, एनर्जी निकलती है। और आपको पता है एक्सोथर्मिक रिएक्शन में क्या होता है, प्रोडक्ट के साथ किस चीज़ की फॉर्मेशन होती है, एनर्जी की फॉर्मेशन होती है। तो इसलिए हम बोलते हैं ना कि जब हम खाना खाते हैं तो ही हमें एनर्जी मिलती है, खाना खाने से ही हमें क्या मिलेगी, एनर्जी मिलेगी। क्यों? क्योंकि रेस्पिरेशन प्रोसेस होता है वहाँ पे। खाना खाने के बाद जो हमारा ग्लूकोज बना है वो ऑक्सीजन के साथ मिलके क्या करेगा, रिएक्शन करेगा और साथ में क्या बनेगा आपका एनर्जी, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर। तो इसलिए हम क्या बोलते हैं इस रिएक्शन को, एक्सोथर्मिक रिएक्शन। तो यही बताया गया आपको, energy is required to support life. Life को सपोर्ट करने के लिए किसकी ज़रूरत है, एनर्जी की ज़रूरत है। और हमारी बॉडी में जो एनर्जी है वो कहाँ से आती है, हमारे फूड से आती है, जो भी हम खाते हैं। और जब डाइजेशन होता है तो उस टाइम पे क्या होता है, जो हमारे फूड के जो पार्टिकल्स हैं, जो मॉलिक्यूल्स हैं, वो टूट के किस में चेंज हो जाते हैं, सिंपल सब्सटेंस में। जैसे मैंने आपको बताया है ग्लूकोज, और जो ग्लूकोज है वो किससे कंबाइन करता है, ऑक्सीजन से। किसके अंदर, हमारी बॉडी के सेल्स के अंदर। और क्या प्रोवाइड करवाता है वो, हमें एनर्जी प्रोवाइड करता है। तो इस तरह की कंबशन रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं, रेस्पिरेशन। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन चेक कीजिए क्या है, question number eleven. Why are decomposition reactions called the opposite of combination reaction? जो डिकम्पोजिशन रिएक्शन है उनको कॉम्बिनेशन रिएक्शंस का अपोजिट माना जाता है। ऐसा क्यों? हमें रिएक्शंस भी लिखनी है और बताना भी है, इसको एक्सप्लेन करना है। देखो डिकम्पोजिशन में तो क्या होगा, हमारा डिकम्पोज होगा। क्या डिकम्पोज होगा, जैसे हमारे पास एक रिएक्टेंट है ए, वो टूट के, मान लिया ए भी एक रिएक्टेंट है हमारे पास, और हमारे पास प्रोडक्ट क्या बना, A plus B, A plus यही है ना हमारा। और जो ये डिकम्पोजिशन है किसकी वजह से होगी, एनर्जी की वजह से। एनर्जी किसी भी फॉर्म में हो सकती है, लाइट की फॉर्म में हो सकती है, या सनलाइट की फॉर्म में हो सकती है, या फिर आपकी इलेक्ट्रिसिटी की फॉर्म में हो सकती है। एनर्जी किसी भी फॉर्म में हो सकती है। और प्रोडक्ट क्या बना हमारे पास, ए एंड बी। तो ए बी क्या था हमारा, डिकम्पोज हो गया है, टूट गया है वो ए और बी सब्सटेंस के अंदर। तो इस तरह की रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं, डिकम्पोजिशन रिएक्शन। और डिकम्पोजिशन रिएक्शन होने के लिए किस चीज़ की जरूरत होगी, एनर्जी। मतलब जब ए बी को हम एनर्जी देंगे तभी वो टूटेगा ए और बी के अंदर, नहीं तो ये ब्रेकडाउन नहीं होगा। तो इस तरह की रिएक्शंस को हम क्या बोलते हैं, जिसमें एनर्जी सप्लाई करके हम रिएक्टेंट्स को तोड़ते हैं, डिकम्पोजिशन रिएक्शन। और कॉम्बिनेशन के अंदर क्या होता है, जैसे अभी हमारे पास यही दो सब्सटेंस है ए और बी, अगर हमें इनको जोड़ना है तो जोड़ने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इन दोनों को मिक्स करना पड़ेगा ए और बी को, और तब जाके हमारे पास क्या बनेगा, ए बी की फॉर्मेशन होगी। यहाँ पे चेक कीजिए, ए प्लस बी बना के हमारे पास ए बी, और साथ में क्या रिलीज हुई है, एनर्जी। या तो प्रोडक्ट के साथ एनर्जी रिलीज हुई है और यहाँ हमें रिएक्टेंट के साथ एनर्जी देनी पड़ी थी। तो यही इसमें अपोजिशन है कि एक में तो एनर्जी क्या करनी पड़ेगी आपको, रिएक्टेंट को देनी पड़ती है, और दूसरे में एनर्जी क्या होती है, रिएक्ट प्रोडक्ट के साथ रिलीज होती है। तो इसलिए हम बोलते हैं कि जो डिकम्पोजिशन रिएक्शन है वो अपोजिट है किसकी, कॉम्बिनेशन रिएक्शंस की।
Now next question, इस क्वेश्चन के अंदर क्या है, write one equation each for the decomposition reaction. Decomposition का हमें क्या करना है, इक्वेशंस लिखनी है, Reactions लिखनी है और इसमें हमें क्या करना है, एनर्जी सप्लाई करनी है किस किस फॉर्म में, थर्मल की फॉर्म में, मतलब हीट की फॉर्म में, लाइट की फॉर्म में और इलेक्ट्रिसिटी की फॉर्म में। तो सबसे पहले हम यहाँ पे ऑप्शन है जो आपका फर्स्ट ए थर्मल डिकम्पोजिशन का, उसको एक्सप्लेन करेंगे कि थर्मल डिकम्पोजिशन के अंदर क्या होगा। तो थर्मल के अंदर देखिए सबसे पहले आपका है, यहाँ पे नजर आ रहा है आपको ferrous sulphate, ferrous sulphate, ferrous sulphate को क्या किया, ये आपको जो सिंबल है ये इसको हम डेल्टा बोलते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, हीट। हीट एनर्जी हमने सप्लाई की और क्या बना हमारे पास, फेरिक ऑक्साइड बना, सल्फर डाइऑक्साइड बना और सल्फर ट्राइऑक्साइड बना। एक सिंगल रिएक्टेंट था, तीन प्रोडक्ट बने हमारे पास। तो डिकम्पोजिशन है और डिकम्पोजिशन किसकी प्रेजेंस में है, हीट की प्रेजेंस में, और हीट का मतलब थर्मली हीट दी है हमने, उसको गर्म किया हमने। दूसरा है आपका डिकम्पोजिशन बाय लाइट, लाइट से आपको डिकम्पोजिशन दिखाना है और लाइट हम यहाँ पे कौन से यूज़ कर रहे हैं, सन लाइट। तो देखिए हमारे पास क्या है, सिल्वर क्लोराइड है। एनसीईआरटी की बुक में आपका ना ये एक वो भी है, इसकी एक्टिविटी है, एक चाइना डिश ली गई है, उसके अंदर सिल्वर क्लोराइड रख दिया गया है, विंडो के अंदर से जो लाइट है उसको एंटर करवाया गया है और उससे फिर हमारे पास प्रोडक्ट क्या बना है, सिल्वर की फॉर्मेशन हुई है और क्लोरीन गैस की फॉर्मेशन हुई है। इससे हम फोटोग्राफी के अंदर भी इस Reactions को यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो डिकम्पोजिशन है वो किसकी वजह से हो रहा है, लाइट की वजह से डिकम्पोजिशन हुआ है हमारा। तो यहाँ पे एग्जाम्पल क्या था आपका, सिल्वर क्लोराइड था और उससे बना क्या है, सिल्वर की फॉर्मेशन हुई है और साथ में क्लोरीन गैस। तो जो ये एरो के ऊपर आपको जो नज़र आ रहा है लाइट, लाइट से ही हमें क्या शो करना था यहाँ पे, डिकम्पोजिशन। नेक्स्ट है कीजिए डिकम्पोजिशन बाय इलेक्ट्रिसिटी। देखिए अब एरो के ऊपर आपको क्या नजर आ रहा है यहाँ पे, इलेक्ट्रिसिटी। तो इलेक्ट्रिसिटी में सिंपल आप एच टू ओ का भी एग्जांपल ले सकते हो। जैसे एच टू ओ आपके पास इलेक्ट्रिसिटी पास किया आपने तो क्या बना, हाइड्रोजन गैस बनी और साथ में कौन सी गैस बनी, ऑक्सीजन गैस। या फिर जो एग्जाम्पल हमने लिख रखा है इसको भी कर सकते हो आप, एल्यूमिनियम ऑक्साइड है आपके पास, जब आप इसको इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करवाओगे तो क्या बनेगा, एल्यूमिनियम की फॉर्मेशन होगी और साथ में किस चीज़ की फॉर्मेशन होगी आपकी, ऑक्सीजन गैस की। तो ये था आपका question number 12। Now question number 13। Question, what is difference between displacement and double displacement? Displacement और डबल डिस्प्लेसमेंट क्या है, इसको आपको Reactions के साथ आपको एक्सप्लेन करना। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यहाँ से हर बार एग्जाम में कोई ना कोई क्वेश्चन किया जाता है, डिस्प्लेसमेंट या विच टाइप ऑफ रिएक्शन या डबल डिस्प्लेसमेंट या फिर आपका इसमें प्रेसिपिटेशन रिएक्शन, इस तरह से क्वेश्चन किया जाता है एग्जाम में हर बार यहाँ से। तो देखिए क्या है, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन के अंदर क्या होगा हमारा, एक जो ज़्यादा रिएक्टिव एलिमेंट होता है वो क्या करेगा, लेस रिएक्टिव एलिमेंट को क्या करेगा, उसके साथ रिएक्शन करेगा। एक मोर रिएक्टिव एलिमेंट रिप्लेस कर देगा एक लेस रिएक्टिव एलिमेंट को फ्रॉम आ कंपाउंड, तो उसको हम क्या बोलते हैं, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। तो ये रिएक्शन तभी होगी जब हमारा एक जो मेटल है वो ज़्यादा रिएक्टिव होगी और दूसरी मेटल क्या होगी, उससे कम रिएक्टिव होगी। और जो मेटल का साल्ट होगा वो किसके साथ होगा, कम रिएक्टिव मेटल के साल्ट होगा, तभी जाके ये रिएक्शन पॉसिबल है। अब इसके बाद है double displacement reaction. Double displacement के अंदर क्या होता है, टू एटम और ग्रुप ऑफ एटम वो क्या करते हैं, एक दूसरे की पोजीशन को एक्सचेंज कर लेंगे। जैसे कि हमारे पास ए बी है और सी डी है, प्रोडक्ट में क्या होगा, ए के साथ कौन जुड़ जाएगा, डी जुड़ जाएगा, और बी के साथ कौन जुड़ जाएगा, सी जुड़ जाएगा। तो ये क्या हो गए हमारे यहाँ पे एटम और ग्रुप ऑफ एटम्स ने क्या कर लिया है, अपनी प्लेसेस को स्विच कर लिया, मतलब चेंज कर लिया अपनी प्लेस को। तो इस तरह के रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। अब यहाँ पे इसके एग्जाम्पल दिखाए गए हैं डिस्प्लेसमेंट के और डबल डिस्प्लेसमेंट के, चेक कर लीजिए। यहाँ पे आपको पता है कॉपर सल्फेट और जिंक, इसमें से कौन ज़्यादा रिएक्टिव है, जिंक। अल्टो जैन फरारी, आपको पता है ना, जैन जिंक। तो ये क्या है आपकी ज़्यादा रिएक्टिव मेटल है, तो ये क्या करेगी, सल्फेट आयन को अपने साथ जोड़ लेगी और कॉपर को क्या कर देंगे, डिस्प्लेस कर देंगे। तो ये क्या है हमारे डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। डबल डिस्प्लेसमेंट में देखिए सोडियम सल्फेट और बेरियम क्लोराइड है, यहाँ पे क्या बनेगा, बेरियम सल्फेट जिसके पीपीटी बनेंगे हमारे पास, पीपीटी मतलब प्रेसिपिटेट, और सोडियम क्लोराइड ये हमारे पास एक्वस फॉर्म में आ जाएगा। Now next question, in the refining of silver the recovery of silver from silver nitrate solution involve displacement by copper metal. मतलब इसमें क्या करना है, आपको रिएक्शन लिखनी है, आपको सिल्वर को प्योरीफाई करना है, और सिल्वर आपके पास किस फॉर्म के अंदर है, सिल्वर नाइट्रेट के अंदर है, और कौन सी मेटल डालनी है आपको सिल्वर को अलग करने के लिए, सिल्वर नाइट्रेट से कॉपर मेटल। आपको पता है क्योंकि कॉपर सिल्वर से क्या है, ज़्यादा रिएक्टिव है। अगर आप यहाँ पे गोल्ड डालते रिकवरी ऑफ सिल्वर के लिए तो ये रिएक्शन पॉसिबल नहीं होती। तो देखिए क्या है आपकी रिएक्शन यहाँ पे, सिल्वर नाइट्रेट प्लस कॉपर, क्या है ये, सिल्वर नाइट्रेट है, इसमें से आपको सिल्वर को क्या करना है, अलग करना है। किस मेटल से रिएक्शन करवानी, कॉपर से। तो कॉपर किसके साथ बॉन्डिंग कर लेगा, नाइट्रेट के साथ, और सिल्वर क्या हो जाएगी आपकी, डिस्प्लेस हो जाएगी। और यही प्रोसेस हमें केमिकली शो करना था। उसके बाद है next question number 15, precipitation reaction. Precipitation के लिए आप याद रखेंगे जो भी हमारी डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होती है उसके अंदर क्या होता है, एक इनसोल्यूबल सॉलिड बनता है। मतलब एक तो आपका सोल्यूबल सॉलिड बनेगा, एक आपका इनसोल्यूबल सॉलिड बनेगा। तो जो भी इनसोल्यूबल सॉलिड बनता है उसी रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं, प्रेसिपिटेशन रिएक्शन। तो इसमें आप कोई भी डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का एग्जाम्पल दे सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे दिया गया आपका सोडियम कार्बोनेट और कैल्शियम क्लोराइड, प्रोडक्ट आपके पास बना है कैल्शियम कार्बोनेट। ये है आपका जो कैल्शियम कार्बोनेट बना है, ये क्या आपका पीपीटी है यहाँ पे, मतलब सॉलिड इनसोल्यूबल सब्सटेंस बना है ये हमारे पास। तो ये इसको हम क्या बोलेंगे, प्रेसिपिटेट। पीपीटी को क्या बोलते हैं, प्रेसिपिटेट। पीपीटी इसकी शॉर्ट फॉर्म है। इसी तरह आपके पास दूसरी रिएक्शन है प्रेसिपिटेशन की, सोडियम सल्फेट और बेरियम क्लोराइड। प्रोडक्ट क्या बना, बेरियम सल्फेट और NaCl। NaCl आपको पता है नमक है और पानी का सोल्यूशन है। नमक क्या हो जाता है, पानी के अंदर घुल जाएगा। तो सॉलिड किसका बन के आएगा आपके पास, बेरियम सल्फेट का।
उसके बाद next question number sixteen. Question number sixteen में क्या बताया गया है आपको कि इसमें से ऑक्सीडेशन और रिडक्शन को आपको एक्सप्लेन करना है एग्जाम्पल के साथ कि कहाँ पे लॉस ऑफ ऑक्सीजन हुआ है, कहाँ पे गेन ऑफ ऑक्सीजन हुआ है। तो फर्स्ट देखिए ऑक्सीडेशन के अंदर क्या होता है, एडिशन या फिर गेन। गेन का मतलब क्या है, एडिशन, ऐड कर लेना, एडिशन और गेन ऑफ किस चीज़ का, ऑक्सीजन का, तो उसको हम क्या बोलते हैं, ऑक्सीडेशन। रिएक्शन से चेक कीजिए कैसे है। जैसे कि हमारे पास है कार्बन डाइऑक्साइड, उसकी रिएक्शन किसके साथ करवाई गई है, हाइड्रोजन गैस के साथ। तो क्या बना हमारे पास, कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रो वाटर मोलिक्यूल। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास हाइड्रोजन था, उससे बना क्या हमारे पास, वाटर बना है। तो हाइड्रोजन ने क्या कर लिया, ऑक्सीजन को ऐड कर लिया, तो ये यहाँ पे क्या हो गया, ऑक्सीडेशन। उसके बाद दूसरा चेक कीजिए, हमारे पास कॉपर मेटल है और ऑक्सीजन है, कॉपर ऑक्साइड की फॉर्मेशन हुई है। तो यहाँ पे कॉपर ने क्या किया है, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन, तो ये क्या है हमारा यहाँ पे भी ऑक्सीडेशन। उसके बाद नेक्स्ट दूसरा आपका रिडक्शन। रिडक्शन के अंदर क्या होता है हमारा, लॉस ऑफ ऑक्सीजन। ऑक्सीडेशन में एडिशन ऑफ ऑक्सीजन और रिडक्शन में क्या होगा, लॉस ऑफ ऑक्सीजन। तो लॉस ऑफ ऑक्सीजन चेक कीजिए, हमारे पास यहाँ पे क्या था, सी ओ टू था और हाइड्रोजन था। तो सी ओ टू में से ऑक्सीजन का लॉस हुआ तो क्या बन गया हमारे पास, सी ओ बन गया। तो यहाँ पे रिमूवल ऑफ क्या हो गया हमारे पास, ऑक्सीजन। तो ये क्या है, रिडक्शन। इसी तरह हमारे पास कॉपर ऑक्साइड है और हाइड्रोजन है। कॉपर ऑक्साइड से क्या हट गया, ऑक्सीजन हट गया, तो क्या बन गया, ये कॉपर बन गया। ये भी क्या हमारे पास रिडक्शन है। तो ये सारे किसके एग्जाम्पल थे हमारे, दोनों के दोनों रिडक्शन के। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन चेक करेंगे हम। A shiny brown colour element X on heating in air becomes black colour. आपके पास कोई ब्राउन कलर का एलिमेंट है और आपको पता है कौन सी मेटल होती है हमारे पास ब्राउन कलर की, कॉपर मेटल। और जब उसको हीट किया गया ऑक्सीजन या एयर की प्रेजेंस में तो किस कलर का सब्सटेंस बना है, ब्लैक कलर का। तो इसको हमें रिएक्शन की फॉर्म में लिखना है। उस एलिमेंट को हमें क्या लेके चलना है, एक्स लेके चलना है। मतलब जो कॉपर है ब्राउन कलर का वो क्या है आपका, एक्स, मतलब इसको एक्स मान लिया है इन्होंने। इसकी रिएक्शन किसके साथ करवाई है, एयर के साथ। एयर के अंदर क्या है ज़्यादा रिएक्टिव आपकी कौन सी गैस है, ऑक्सीजन। जब इसको हीट करते हैं तो हमारे पास क्या बनता है, कॉपर ऑक्साइड। और जो ये कॉपर ऑक्साइड बना है इसका कलर कैसा होगा, ब्लैक इन कलर। तो इसके बारे में यही बताना था हमें कि जो कॉपर ऑक्साइड बनेगा वो ब्लैक कलर का सब्सटेंस है। Why do we apply paint on the iron articles? Iron articles के ऊपर हम पेंट क्यों करते हैं? देखा भी होगा ना घर पे हम करते हैं पेंट, तो किस लिए करते हैं ये पेंट? रस्टिंग को प्रिवेंट करने के लिए। क्योंकि रस्टिंग कब होती है, जब हमारा जो आयरन मेटल है उसके कॉन्टैक्ट में कौन कौन आता है, वाटर आ जाए उसके कॉन्टैक्ट में और साथ में कौन आ जाए उसके कॉन्टैक्ट में, ऑक्सीजन आ जाए। तो मतलब एक तरह से आप ये लगा लीजिए एयर से कॉन्टैक्ट को तोड़ने के लिए क्या करते हैं, आयरन के आर्टिकल्स के ऊपर हम क्या करेंगे, पेंट करेंगे।
तो यही बोला इन्होंने, when painted the contact of iron articles, मतलब प्रिवेंट करना है आपको आयरन आर्टिकल्स के कॉन्टैक्ट को किससे, मॉइस्चर से और एयर से, तो उससे क्या हो जाएगा आपका रस्टिंग स्टॉप हो जाएगी। तो उसको हम क्या करेंगे, पेंट अप्लाई करते हैं आयरन आर्टिकल्स के ऊपर रस्टिंग को अवॉइड करने के लिए। अब उसके बाद नेक्स्ट Question है, ऑयल और fat containing food items are flushed with nitrogen, why. जो भी हमारे ऑयल या फैट कंटेनिंग जो फूड आइटम्स होते हैं, जैसे चिप्स वगैरह हैं, कुरकुरे हैं आपके, जितने भी फैट वाले फूड आइटम्स हैं आपके, उसके जो भी जिस भी पैकेट्स के अंदर उनको पैक किया जाता है, उन पैकेट्स के अंदर नाइट्रोजन गैस को फिल कर दिया जाता है। नाइट्रोजन गैस मतलब जो भी आप चिप्स वगैरह के जो पैकेट्स को ओपन करते हैं ना, जो उसमें से एयर निकलती है, वो एयर क्या है, वहाँ पे कौन सी गैस थी, वो नाइट्रोजन गैस। ऐसा क्यों किया जाता है, आपको पता ही होगा नाइट्रोजन गैस हमारी नॉन रिएक्टिव गैस है, जिसको हम इनर्ट गैस बोलते हैं। ये किसी भी सब्सटेंस के साथ इतनी जल्दी रिएक्शन नहीं करती। लेकिन अगर हम ऑक्सीजन की बात करें तो ऑक्सीजन तो सबसे जल्दी रिएक्शन करती है हमारे फूड सब्सटेंसेस के साथ, और उनको क्या कर देगी, रिएक्शन करके रेंसिड बना देगी, ख़राब कर देगी। उनका टेक्सचर, उनका कलर, उनका टेस्ट क्या हो जाएगा हमारा, ख़राब हो जाएगा। तो इसलिए क्या किया जाता है, जितने भी हमारे जो बैग्स होते हैं उनके जिसके अंदर हमारा इस तरह का फूड आइटम पैक किया जाता है, ऑयल और फैट कंटेनिंग, ऑक्सीजन गैस को वहाँ से रिमूव कर दिया जाता है और उसके जगह पे कौन सी गैस को फिल कर दिया जाता है, नाइट्रोजन गैस को। किस लिए किया जाता है, ताकि हमारा जो पैक्ड फूड है वो रिएक्शन ना करे किसी भी एयर के कंपोनेंट के साथ। एयर के कंपोनेंट में से ज़्यादातर रिएक्शन आपकी ऑक्सीजन से ही होती है। उसके बाद next question, question number 20, exercise का ये लास्ट Question है। इसके बाद हम डिस्कस करेंगे जो भी हमारे चैप्टर के बीच में से जो क्वेश्चंस हैं, पेजेस के जो क्वेश्चंस हैं, उन पेजेस के Question को हम, अ, डिस्कस करेंगे। तो देखिए, अ, टर्म्स पूछी गई इन्होंने, कोरोजन क्या है, रेंसिडिटी क्या है। पता ही आपको कोरोजन क्या है, जब भी, भी आपकी मेटल्स हैं या मेटल से बने हुए कोई भी मटेरियल है, जब उनकी रिएक्शन एयर से, मॉइस्चर से या केमिकल से होती है तो वो क्या हो जाते हैं, हमारे जो उनकी अपीयरेंस है उसमें क्या आ जाती है, कमी आ जाती है, डिटीरियोरेट हो जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं हमारे मेटल्स। तो उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, कोरोजन बोलते हैं। जैसे कि आपने रस्टिंग के बारे में सुना होगा, rusting of iron, rusting of iron is the type of corrosion. ये हम अच्छी तरह डिस्कस कर चुके हैं अपनी वीडियो के अंदर, जहाँ पे कॉपर का कोरोजन है, सिल्वर का कोरोजन है और आयरन का कोरोजन है। एल्यूमिनियम का कोरोजन भी होता है, लेकिन वो एक तरह की प्रोटेक्टिव लेयर बना देता है एल्यूमिनियम ऑक्साइड की फॉर्म में। तो ये क्या है आपका कोरोजन के बारे में बताया गया है। उसके बाद नेक्स्ट है आपका रेंसिडिटी। अभी बात की थी हमने रेंसिडिटी, जो ऑयल और फैट कंटेनिंग फूड आइटम्स होते हैं उनका टेस्ट और स्मेल चेंज हो जाती है। कब चेंज हो जाती है, जब वो किससे रिएक्शन करते हैं, ऑक्सीजन से रिएक्शन करते हैं। तो उसको कैसे अवॉइड कर सकते हैं हम रेंसिडिटी को? सबसे पहला आपको फर्स्ट पॉइंट यहाँ पे दिख रहा होगा, एयर टाइट कंटेनर्स में स्टोर कर दीजिए फूड तो, फूड को, ताकि उसका जो कंटेक्ट है ऑक्सीजन से वो क्या हो जाए, हट जाए। उसके बाद हम क्या कर सकते हैं, इसके अलावा क्या कर सकते हैं, हम अपने खाने को कहाँ पे स्टोर कर सकते हैं, फ्रिज के अंदर स्टोर कर सकते हैं, या फिर हम अपने खाने के साथ एंटीऑक्सीडेंट ऐड कर सकते हैं ताकि वो हमारा जो फूड आइटम है वो ऑक्सीजन से रिएक्शन करे ही ना। उसके अलावा हम क्या कर सकते हैं, अपने जो स्टोरिंग फूड है उसको किस तरह का एनवायरनमेंट दे सकते हैं, नाइट्रोजन एनवायरनमेंट। जैसे हम करते हैं ना पैक्ड फूड के अंदर कौन सी गैस फिल कर दी जाती है, नाइट्रोजन गैस। अब उसके बाद नेक्स्ट है हमारे जो इंटरनल Question है चैप्टर के बीच में से पेज नंबर सिक्स के Question. पेज नंबर सिक्स का ये फर्स्ट Question ही है आपकी बुक का। जैसे ही आप बुक ओपन करते हैं फर्स्ट चैप्टर के अंदर फर्स्ट Question आपका यही है कि मैग्नीशियम रिबन को हमें क्लीन करना पड़ता है एयर में बर्न करने से पहले। ऐसा क्यों? आपको पता ही हमारे जो ज़्यादातर जो मेटल्स हैं जैसे सोडियम है, पोटाशियम है, मैग्नीशियम है, कैल्शियम है, ये बहुत ही ज़्यादा रिएक्टिव मेटल है। इन ये मेटल अगर हम इनको एयर के अंदर रखते हैं तो एयर से क्या कर जाती है, रिएक्शन कर जाती है और इनके ऊपर क्या बन जाती है, एक ऑक्सीजन की लेयर बन जाती है। जैसे कि मैग्नीशियम मेटल है उसने किससे रिएक्शन की, एयर से रिएक्शन की, तो क्या बन गया है, magnesium react with oxygen. Oxygen मतलब एयर से रिएक्शन की है उन्होंने, और उसके बाद क्या बना प्रोडक्ट हमारे पास, मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो मतलब जो अगर हमें मेटल को बर्न करना है तो हमारी मैग्नीशियम ऑक्साइड की लेयर बन चुकी है, तो हमें उस मैग्नीशियम ऑक्साइड की लेयर को पहले क्या करना पड़ेगा, रिमूव करना पड़ेगा, हटाना पड़ेगा। इसलिए हम क्या करते हैं, अपने कोई भी मैग्नीशियम जो मेटल है हमारी उसको एयर में बर्न करने से पहले उसको हम क्या करते हैं, किसी भी सैंड पेपर के साथ क्लीन करते हैं ताकि जो लेयर है वो क्या हो जाए, हमारी हट जाए। किसे करेंगे हम क्लीन पहले सैंड पेपर से, किस लिए, ताकि हमारी जो रिएक्शन है वो मैग्नीशियम ऑक्साइड से नहीं करनी है हमें, हमें किससे करनी है, मैग्नीशियम से करनी है। तो जो हम सैंड पेपर का यूज़ करते हैं तो मैग्नीशियम ऑक्साइड हट जाएगी और नीचे हमारे पास कौन सी मेटल आ जाएगी, मैग्नीशियम। जैसे आपने देखा होगा ना घर पे भी अगर हम पेंट वगैरह करते हैं आयरन आर्टिकल्स के ऊपर तो पहले सैंड पेपर से उसके ऊपर क्या कर लेते हैं, क्लीन कर लेते हैं उसके सरफेस को, ताकि जो रस्ट वगैरह जो बना हुआ है वो क्या हो जाए, वहाँ से हट जाए। उसके बाद नेक्स्ट Question, हमें बैलेंस Chemical Equation लिखनी है, ये पता ही है आपको कैसे करना है आपको। Hydrogen chlorine, hydrochloric acid, barium chloride plus aluminium sulphate, barium sulphate plus aluminium chloride, sodium plus water, sodium hydroxide plus hydrogen gas. उसके बाद नेक्स्ट Question आपका, write the balance chemical equation with state symbol. State symbol मतलब कि कौन सी स्टेट है, सॉलिड है, लिक्विड है, गैस है, एक्वस है, स्टेट बतानी है आपको। तो पहले आप देखिए स्टेट कैसे लिखते हैं, आपको पता भी होगा। Solution of barium chloride, solution, solution का मतलब क्या है, उसके साथ क्या मिक्स है, वाटर मिक्स है। और जब भी सॉल्यूशन लिखा होगा तो हम ब्रैकेट के अंदर क्या डाल देंगे, एक्वस। आप चेक कीजिए इस Question की जो रिएक्शन है, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, एक्वस लिखा हुआ है। यहाँ पे भी क्या लिखा हुआ है, एक्वस लिखा हुआ है। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, सॉलिड लिखा हुआ है। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, एक्वस लिखा हुआ है। तो जहाँ पे भी एक्वस लिखा हुआ है इसका मतलब जो भी हमारे पास जो ये सोल्ट है इसके साथ क्या ऐड कर दिया गया है, वाटर ऐड कर दिया गया है। सोडियम सल्फेट है, इसके साथ भी क्या ऐड कर दिया गया है, वाटर ऐड कर दिया गया है। और जो सोडियम क्लोराइड है वो भी किसके साथ एडिशन में है, वाटर के साथ। तो जहाँ पे भी एक्वस वर्ड आपको नजर आएगा इसका मतलब है सोल्यूशन है हमारे पास। नेक्स्ट रिएक्शन चेक कीजिए, सोडियम हाइड्रोक्साइड भी का भी क्या है, सोल्यूशन है। हाइड्रोक्लोरिक एसिड का भी क्या है, सोल्यूशन है। NaCl हमारे पास किस फॉर्म में है, एक्वस स्टेट में है। और वाटर किस स्टेट में है, हमारे पास लिक्विड स्टेट में है।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पेज नंबर टेन से, a solution of substance X is used for white washing. आपको पता होना चाहिए कि वाइट वॉशिंग के लिए हम क्या यूज़ करते हैं। वाइट वॉशिंग के लिए हम यूज़ करते हैं कैल्शियम ऑक्साइड, जिसको हम बोलते हैं ना वाइट वॉशिंग के लिए जो हम सफ़ेदी वगैरह यूज़ करते हैं वो हमारा कैल्शियम ऑक्साइड ही होता है। तो कैल्शियम ऑक्साइड का फॉर्मूला क्या है, सी ए ओ। इन्होंने बोला है कि write the reaction of X. X क्या है, सी ए ओ है, किसके साथ, वाटर के साथ। देखो सी ए ओ है जिसको हम क्या बोलते हैं, केमिकल नेम है इसका कैल्शियम ऑक्साइड और इसका कॉमन नेम है क्विक लाइम। अगर इसकी रिएक्शन किससे करवाई जाए, वाटर से करवाई जाए, तो आपके पास क्या बनेगा, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। और इसी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को हम क्या बोलते हैं, स्लेक्ड लाइम। क्या है ये, स्लेक्ड लाइम। स्लेक्ड लाइम मतलब बुझा हुआ चूना। उसके बाद नेक्स्ट आपका second question, why is the amount of gas collected in one of the test tube in activity 1.7 double of the amount collected in the other. इन्होंने बोला है कि इस जो सबसे पहले ये एक्टिविटी है क्या, आपको एक्टिविटी पता होना चाहिए। एक्टिविटी के अंदर क्या किया गया है, वाटर लिया गया है, इलेक्ट्रोड रखे गए हैं और उसमें से वाटर से क्या किया गया है, जैसे हमारे पास मान लिया यहाँ पे वाटर है, इससे हमने क्या करना है, हाइड्रोजन गैस को अलग करना है और ऑक्सीजन गैस को अलग करना है। तो उन्होंने बोला है कि जो हमारे पास एक जगह पे जो हाइड्रोजन गैस कलेक्ट होगी, ऑक्सीजन के कंपैरिजन में उसका जो अमाउंट है वो क्या है, ज़्यादा है। इन्होंने बोला है ना कि double the amount collected in the other, एक की जो अमाउंट है वो दूसरी से क्या है, डबल है। उस गैस का नाम बताना है हमें, ठीक है, कौन सी जो गैस है वो डबल है। अब आपको देखो वाटर का फॉर्मूला आपको नजर आ रहा है, वाटर के अंदर दो पार्ट किसके हैं, डबल पार्ट किसके हैं, हाइड्रोजन के हैं, एच टू, डबल पार्ट किसके हैं, हाइड्रोजन के, और एक पार्ट किसका है, ऑक्सीजन का। तो जो हमारी वन टेस्ट ट्यूब के अंदर कौन सी गैस कलेक्ट होगी, हाइड्रोजन, और दूसरी टेस्ट ट्यूब के अंदर कौन सी गैस कलेक्ट होगी हमारी, ऑक्सीजन। तो किसकी अमाउंट डबल होगी हमारी, डबल होगी हमारी किसकी अमाउंट, हाइड्रोजन की अमाउंट। उसके बाद next question, why does the colour of copper sulphate solution change when an iron nail is dipped in. देखो अगर इस तरह का कोई भी क्वेश्चन आता है आपका कलर चेंज, इसमें आपने ये डाला दूसरा डाला तो सॉल्यूशन का कलर चेंज हो गया, तो ये आपका रिएक्शन होती है डिस्प्लेसमेंट टाइम, जिसके अंदर सॉल्यूशन का कलर क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। तो इसमें सबसे पहले आप चेक कीजिए कौन सी रिएक्शन आपकी कॉपर सल्फेट है आपके पास यहाँ पे, और कॉपर सल्फेट की जो रिएक्शन है वो किससे करवाई गई है, आयरन से। तो देखो ये स्टार्टिंग में सॉल्यूशन का कलर कैसा दिख रहा है आपको यहाँ पे, ब्लू कलर, और जैसे ही आप आयरन इससे रिएक्शन करेगा तो क्या करेगा, कॉपर को डिस्प्लेस कर देगा और किससे साथ रिएक्शन कर लेगा वो सल्फेट के साथ, कॉपर हमारा अलग हो जाएगा। तो जो आपके पास सॉल्यूशन का जो कलर आएगा वो कैसा आ जाएगा, ब्लू से कैसा कलर चेंज आ जाएगा आपके पास, ग्रीन कलर। किस तरह की रिएक्शन हुई है आपकी, ये डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन।
नेक्स्ट Question देखिए, give an example of double displacement reaction other than one given in the activity 1.10। मतलब आपको डबल डिस्प्लेसमेंट का रिएक्शन का कोई भी एग्जांपल देना है। तो देखिए इसमें क्या है, सोडियम कार्बोनेट, उसकी रिएक्शन किसके साथ करवाई गई है, कैल्शियम क्लोराइड के साथ। प्रोडक्ट क्या बना हमारे पास, कैल्शियम कार्बोनेट और साथ में क्या है, सोडियम क्लोराइड। तो यहाँ पे कौन सी रिएक्शन है हमारे पास, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, जहाँ पे क्या हो रहा है, exchange of ions. Next, identify the substance that are oxidised and substance that are reduce. आपको बताना है कि इसमें से कौन सा जो हमारा सब्सटेंस है वो ऑक्सीडाइज्ड हुआ है और कौन सा सब्सटेंस हमारा क्या हुआ है, रिड्यूस हुआ है। तो सबसे पहले आप चेक कीजिए रिएक्शन में क्या लिखा हुआ है। जैसे कि हमारे पास है सोडियम और उसने रिएक्शन की है ऑक्सीजन के साथ, तो बन गया क्या हमारे पास, सोडियम ऑक्साइड। तो सोडियम ने क्या कर लिया, ऑक्सीजन को ऐड कर लिया है। सोडियम था, ये बना क्या है, सोडियम ऑक्साइड बना है। तो सोडियम था पहले, इसने क्या कर लिया, सोडियम ने ऑक्सीजन को ऐड कर लिया, तो यहाँ पे एडिशन ऑफ ऑक्सीजन हुआ है। तो यहाँ पे ऑक्सीडाइज कौन हुआ है हमारा, सोडियम। तो sodium is oxidised at is gain oxygen and oxygen get reduce, और ऑक्सीजन क्या हुई है यहाँ पे, रिड्यूस हुई है। उसके बाद सेकंड देखिए इसका पॉइंट, कॉपर ऑक्साइड और हाइड्रोजन। देखो जो ऑक्सीजन लेगा, ठीक है, वो तो ऑक्सीडाइज हो जाएगा, और जो ऑक्सीजन देगा वो क्या हो जाएगा, रिड्यूस। ऑक्सीजन यहाँ पे कौन ले रहा है, हाइड्रोजन ने ऑक्सीजन लेके क्या बना दिया, वाटर बना दिया है, तो हाइड्रोजन तो हो गया हमारा ऑक्सीडाइज्ड। और यहाँ पे चेक कीजिए जो कॉपर ऑक्साइड है उससे क्या बन रहा है हमारे पास, कॉपर बन रहा है। तो कॉपर ऑक्साइड में उससे ऑक्सीजन क्या हो चुकी है, हट चुकी है। हटने के बाद क्या बना है हमारे पास, कॉपर बना। तो यहाँ पे copper oxide is reduce to copper and hydrogen get oxidise to water.